हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का Nursing Education के इस यूट्यूब चैनल पर मैं एच आर चौधरी आप सभी का दोस्तों बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, आज का वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम जानेंगे community health officer CHO, community health officers के वर्क एंड responsibility, मतलब community health officer के क्या-क्या कार्य होते हैं और उनकी जो दायित्व है वो क्या-क्या होते हैं। तो इसके बारे में हम आज के इस वीडियो में कंप्लीट जानेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं, CHO और उसके अलावा staff nurse सभी भर्तियों के बारे में और उनके रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होती है उनके जानने के लिए इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करें और पास में आ रहे बेल नोटिफिकेशन पर ऑल पर क्लिक करें, ताकि हमारी हर एक अपडेट है वो आपको समय समय पर मिलती रहेगी। हाँ जी हाँ, यदि आप कंप्लीट तौर पर एक CHO हैं और कंप्लीट रूप से आपने अपने खुद के कार्य जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को स्किप नहीं करें, कंप्लीट ज़रूर देखें दोस्तों, क्योंकि आप आधे अधूरे वीडियोस देखते हैं फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हो कि सर क्या-क्या कार्य होते हैं। तो इसीलिए वीडियो ज़रूर हो सकता है थोड़ा लंबा बन जाए, पर आप ज़रूर कंप्लीट है उसको देखें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, ग्रामीण क्षेत्रों में नागरिकों को सभी प्रकार की प्राथमिक सुविधाएं उपलब्ध कराने हेतु प्रदेश के सभी उप स्वास्थ्य केंद्रों को आयुष्मान भारत कार्यक्रम के अंतर्गत मध्य प्रदेश आरोग्य उप स्वास्थ्य केंद्रों के नाम से हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के रूप में विकसित किया जा रहा है। कहने वाली बात है कि यहाँ पर दोस्तों एमपी की गाइडलाइन है, तो यहाँ पर कहने वाली बात है कि एमपी के अलावा जो भी स्टेट है उन सभी के लिए सेम गाइडलाइन फॉलो होगी, क्योंकि आयुष्मान भारत की एक प्रोजेक्ट है, वहाँ की वैकेंसीज है, मतलब आयुष्मान भारत के अंतर्गत सी एच ओज आते हैं तो वहाँ की गाइडलाइन है, सभी को फॉलो करना होगा, तो सभी स्टेट इसको फॉलो करेंगे जिस तरीके से एमपी वाले फॉलो कर रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं क्लिनिकल कार्य के बारे में। तो उपचार सेवाएं जिसमें उप स्वास्थ्य केंद्र स्तरीय हेल्थ एंड वेलनेस सेंटरों के निर्धारित सेवाओं के अंतर्गत बाह्य रोगी मतलब ओपीडी और सामान्य रोगों हेतु, जिसमें दोस्तों आपका प्राथमिक उपचार दिशा, जिसमें स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट गाइडलाइन के अनुसार परामर्श एवं उपचार देना होगा। मतलब आपको ओपीडी दे-, देखनी होगी, जिसके अंतर्गत क्या-क्या कार्य करने होंगे आपको ओपीडी के अंदर, जिसमें आपको देखना होगा कि स्क्रीनिंग के माध्यम से बीमारियों की शीघ्र पहचान करना और उनका प्रबंधन करना, मतलब उनका उपचार करना। विस्तार से केस की हिस्ट्री लेना, मतलब कुछ किसी पेशेंट आ रहा है उसकी हिस्ट्री लेना, उसके सिम्टम देखना, उसके साइन देखना, उनका एग्जामिनेशन करना, ये सारे जो है आपको पॉइंट है वो देखना होगा, जिस तरीके से एक कंप्लीट जो है उसका ट्रीटमेंट किया जा सके। इसके अलावा आपको लगता है कि उसकी, अ, जो है कंडीशन है वो बेहतर नहीं है, आपको लगता है कि रेफरल देना है तो रेफरल सेवाएं भी देना है, जो कि उपचार प्रक्रिया की निरंतरता को सुनिश्चित करने के लिए आप उसको रेफर कर सकते हैं। जिसके अंदर निम्न कार्य करने होंगे आपको, क्या क्या होगा कि मरीजों के स्वास्थ्य की स्थिति को रेफरल स्लिप या आईटी एप्लीकेशन में दर्ज कराना होगा। संबंधित बीमारी के उपयुक्त उपचार हेतु निकटस्थ स्वास्थ्य संस्था की जानकारी देना होगा। रेफरल केंद्र पर सेवा प्रदाता को केस की जानकारी देना होगा। आवश्यकता होने पर रेफरल परिवहन की व्यवस्था करना। अब इसके अलावा देखेंगे दोस्तों, गंभीर स्थिति में रेफर करने से पूर्व चिकित्सक से परामर्श कर आवश्यक प्रबंधन करना होगा। मतलब आप चिकित्सक से परामर्श कर फिर अपने गंभीर स्थिति में रेफरल करने से पूर्व उनको जो है परामर्श करना होगा कि सर इसको हम रेफरल करें, कहाँ करें, ये सारी चीज़ है वो CHO को जो है चिकित्सक से परामर्श करनी होगी। उदाहरण के लिए निम्नानुसार कुछ स्थितियां हैं जिसको CHO द्वारा सक्रिय रूप से रेफरल की कार्रवाई की जाएगी। अब कौन-कौन सी डिजीज़ कंडीशन है उनके जो उन सिचुएशन में CHO है वो जो है रेफरल करने की उनको जो है कार्रवाई करनी होगी। तो वो है हाई रिस्क केसेस जिस कॉम्प्लिकेशन, मेडिकल इमरजेंसी या ट्रॉमा, इसमें है वो रेफर कर सकते हैं। जैसे cases screening positive for NCD है, एनसीडी में यदि कोई पॉजिटिव आता है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के अंदर, जैसे क्रॉनिक इन्फेक्शस डिजीज़ है requiring confirmatory of diagnosis and initiative of treatment plan, तो आप रेफर कर सकते हैं। अब इसके अलावा देखेंगे ref refractory and serious cases related to common communicable disease and acute illness, ठीक है। Woman in need of safe abortion service, क्योंकि अबॉर्शन आपको पता है कि पीएचसी पर होता है ना कि HWC पे। HWC पे आपका अबॉर्शन का केस आता है तो उसको रेफर कर सकते हैं। Eligible couple opting for limiting method of contraception, injectable contraceptive, ठीक है। चिल्ड्रन जैसे कि जीरो से अठारह साल तक एज के हैं उनको भी फोर डी जैसे कि disease, disability, defect and developmental delay, तो यहाँ पर इस सिचुएशन में आपको लगता है कि रेफर करना चाहिए तो आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों हम देखेंगे फॉलो अप केयर प्रदान करना। उन मरीजों को फॉलो अप केयर आपको प्रदान करना होगा जिनका आपके द्वारा इलाज किया जा रहा हो और उच्च स्तरीय संस्थान पर इलाज के लिए रेफर किया हो। फॉलोअप दो तरीके से किया जा सकता है, एक तो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर, दूसरा आशा तथा M P W multipurpose worker होते हैं के साथ मरीजों के घर जाकर। अब निम्नलिखित मामलों में फॉलोअप अत्यंत महत्वपूर्ण है। कौन सी सिचुएशन है जिसमें आपको फॉलो करना बहुत ही महत्वपूर्ण है, उन दोनों स्थिति में किसी भी प्रकार के CHO द्वारा किया जा, जाना चाहिए। हाई रिस्क प्रेग्नेंट वुमन है, ठीक है, उसके अलावा पोस्ट नेटल मदर्स है, या L B W low birth weight या S N C U N R C discharge children है, या children suffering from common childhood illness, ठीक है। अब इसके अलावा देखेंगे तो individual suffering from chronic illness, hypertension, diabetes, TB, leprosy ETC, ठीक है। Treatment complication, review of parameters जैसे कि ब्लड शुगर है, ब्लड प्रेशर है, ये सारे पैरामीटर्स आपको रिव्यू करना होगा। Address to Life style modifications, life style modifications कहेंगे कि आपको एक्सरसाइज करनी होगी, वेट कम करना होगा, जैसे कि आप डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन के पेशेंट को एडवाइस करेंगे। उसके अलावा देखेंगे दोस्तों तो हमारा होगा individual requiring palliative care need regular home visit for treatment adherent as well as counselling करनी होगी। और उसके अलावा दोस्तों हम देखेंगे individual requiring post surgical follow up the detect surgical complication, किसी भी प्रकार के सर्जिकल कॉम्प्लिकेशन को प्रिवेंट करने के लिए आप पोस्ट ऑफ जो है फॉलोअप करेंगे। तो ये सारी चीज़ है वो सी एच ओ करना, सी एच ओ को करना होगा। परामर्श सेवाओं के बारे में देखें दोस्तों तो सी एच ओ का एक महत्वपूर्ण दायित्व है। लोगों को उनकी स्वास्थ्य समस्याओं के बारे में जानकारी देना होगा, समय पर चिकित्सकीय परामर्श का महत्व समझाना तथा जीवनचर्या के आवश्यकता अनुसार परिवर्तन की सलाह देना ताकि बीमारी का उचित प्रबंधन किया जा सके। सामान्यतः क्षेत्रों में सी एच ओ द्वारा परामर्श दिया जाएगा। ये उनकी सूची निम्नानुसार। ये एक सिचुएशन है जहाँ पर सी एच ओ परामर्श देंगे, ए एन सी करेंगे, P N C, essential newborn care करेंगे, इन्फेंट यंग चाइल्ड फीडिंग करेंगे जिसमें न्यूट्रिशन काउंसलिंग देंगे, iron folic acid tablet use के बारे में बताएंगे, वाटर सैनिटेशन एंड हाइजीन के बारे में, चिल्ड्रन जो है चाइल्डहुड इम्यूनाइजेशन है वो करेंगे, और इनेबलिंग जो है अर्ली चाइल्डहुड डेवलपमेंट करेंगे, registration in government sponsored maternity benefit scheme, prevention of reproductive tract infection जो आर आर टी आई है और सेक्सुअल ट्रांसमिट इन्फेक्शन, इनका प्रिवेंशन करेंगे। हेल्थ रिस्क जैसे कि behaviour related to substance abuse है, डाइट है, एक्सरसाइज है, इंजरी है, वायलेंस है, सेक्सुअल है, रिप्रोडक्टिव हेल्थ है, हाइजीन है, इनके बारे में आपको अवेयर करना होगा। मेंस्ट्रुअल साइकिल जो कि एडोलसेंट है, ठीक है, सारी सिचुएशन है वो आपको देखनी होगी। इसके अलावा अडोप्ट हाँ हाँ adoption of contraceptive for specific case and facilitation for safe abortion, ठीक है, फॉलोअप करना होगा पोस्ट अबॉर्शन के बाद में। Prevention of vector borne disease, prevention of infectious disease such as T B, leprosy, H I V, AIDS, S T I, R T I, E T C and for self care treatment complication जो आपको बचाना होगा। हाँ, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशंस करना होगा, मैंने पहले भी बता दिया आपको। Addressing risk factor and treatment for N C D, non communicable disease होती है उनके अंदर जैसे बीपी है, हाइपरटेंशन है, सॉरी हाँ जो डायबिटीज़ है, इन सभी के लिए आपको लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशंस करवाना बहुत ज़रूरी होगा। साइकोलॉजिकल सपोर्ट देनी होगी और awareness and stigma, social stigma है उनसे बचना होगा। उसके अलावा देखेंगे टेली कंसल्टेशन, सी एच ओ द्वारा टेली कंसल्टेशन विधि से निम्न कार्य किए जाएंगे। अब टेली कंसल्टेशन के द्वारा आपको क्या-क्या कार्य करना होगा वो इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जिन मरीजों को पिछले कुछ दिनों में हाइपरटेंशन या डायबिटीज़ का उपचार प्रारंभ किया है, उनका पहली बार फॉलोअप के दौरान संबंधित मेडिकल ऑफिसर से परामर्श करते हुए उपचार की निरंतरता को सुनिश्चित करना होगा, जिसमें दोस्तों सामान्य रोगों जैसे कि स्किन रैशेज होने पर की स्थिति में लक्षणों एवं चिन्हों के विवरण के साथ मेडिकल ऑफिसर से चर्चा कर उपचार संबंधी निर्णय लेना होगा। जब मरीज गंभीर अवस्था में हो तथा रेफर करने से पूर्व मेडिकल ऑफिसर से मरीज की स्थिति स्थिर करने की दृष्टि से प्राथमिक उपचार करने संबंधी सलाह लेना चाहिए। स्वास्थ्य संवर्धन के बारे में देखेंगे तो बीमारियों से रोकथाम तथा बीमारी पर निगरानी के लिए लोक स्वास्थ्य संबंधी दायित्व है, आपके कुछ रेस्पॉन्सिबिलिटी है, जिसमें आप देख सकते हैं हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के अंतर्गत स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने के लिए जनसंख्या आधारित आंकड़ों की जानकारी का संकलन संकलन करना एवं आवश्यकता अनुसार योजनाएं बनाना, जिसमें HWC क्षेत्र के सभी घर आबादी व्यक्तियों को सूचीबद्ध करना सुनिश्चित और जो है आपका ये सारा काम आपको करना होगा। इसके अलावा आवश्यक जानकारी के विश्लेषण के आधार पर कार्य योजना बनाना तथा रिपोर्टिंग के लिए जनसंख्या आधारित जानकारी के संग्रहण के दौरान आशा का सहयोग एवं पर्यवेक्षण करना, उदाहरण जैसे गर्भवती माताओं या पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों के संबंधित जानकारी का उपयोग यूनिवर्सल टीक जो टीकाकरण कार्यक्रम है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के लिए माइक्रो प्लानिंग किया जाएगा। इसी तरह तीस वर्ष से अधिक उम्र के लोगों की जानकारी का उपयोग एनसीडी जो स्क्रीनिंग होती है उनको योजना बनाना, मासिक लक्ष्य तय करना, ये सारा है वो HWC के अंदर इसके चूज का वर्ग होता है। HWC क्षेत्र में मृत्यु दर और मॉर्बिडिटी के प्रमुख कारणों को समझने के लिए जनसंख्या आधारित जानकारी का उपयोग करें और लक्ष्यों के निर्धारण के साथ एक स्थानीय कार्य योजनाएं विकसित करने के लिए टीम के साथ काम करें, जिसमें कमज़ोर समुदायों का विशेष ध्यान दिया जाए। अब इसके अलावा दोस्तों समुदाय स्तरीय स्वास्थ्य संवर्धन, जिसमें बीमारियों की रोकथाम और विधियों का जनसर, जिसमें आपको दोस्तों वी एच एन सी एच मतलब village health sanitation nutrition committee होती है, वो उसका बढ़ावा देना। उसके साथ साथ दोस्तों संबंधित अधिकारियों, विभागों, कार्यकर्ताओं के साथ स्वास्थ्य के सामाजिक और पर्यावरणीय निर्धारक जैसे लिंग आधारित हिंसा, शिक्षा, सुरक्षित पीने योग्य पानी, स्वच्छता, अपशिष्ट जल का उचित निकासी, ये सारे काम हैं आपको वो गाइडलाइन के अनुसार करने होंगे। आशा M P W and A N M द्वारा किए जा रहे व्यवहार परिवर्तन संवादों, जिसमें बिहेवियरल चेंज कम्युनिकेशन सहित सामुदायिक स्तर के स्वास्थ्य संवर्धन, हेल्थ प्रमोशन गतिविधि में सक्रिय रूप से सहयोग देना होगा। उसके अलावा हेल्थ प्रमोशन दोस्तों करना होगा। उसके अलावा आपको जो है V H S N D and V H S N C बैठक आयोजित करवाना होगा। निम्न विषयों पर एक वर्ष में कम से कम तीस स्वास्थ्य संबंधी प्रचार प्रसार करना होगा। ठीक है, तो ये सारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है।
इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे तो बीमारियों पर निगरानी, जिसको हम बोलते हैं डिजीज सर्विलेंस। अब क्या-क्या निगरानी करनी होगी, तो CHO की मुख्य जो भूमिका होगी वो बीमारी के प्रकोप, महामारी मतलब डिजीज आउटब्रेक, अकस्मात की जो आपात होता है और आपदा स्थितियों के दौरान स्थानीय दल का समन्वय और नेतृत्व करना होगा, जिसके साथ बीमारी के प्रकोप के लिए गठित चिकित्सकीय दल या संयुक्त जांच टीमों का सहयोग करना होगा। यदि बीमारी तेजी से फैलती है तो कई प्रतिकूल परिणाम हो सकते हैं, इसलिए प्रकोप या महामारी की जांच बीमारी के नियंत्रण में एक महत्वपूर्ण कदम है। इसके लिए प्रकोप महामारी की जांच में CHO निम्नलिखित कार्य निष्पादित करेगा। प्रकोप महामारी की स्थिति का पता लगाना, उदाहरण खसरा प्रकोप, वर्तमान में उसी अवधि में क्षेत्र में आमतौर पर देखे जाने वाले मामलों की संख्या की तुलना करते हुए महामारी प्रकोप की पुष्टि करें। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे कि मामलों की संख्या अपेक्षा से अधिक होने पर पीएचसी, सीएचसी के चिकित्सा अधिकारियों और उनके उच्च अधिकारियों को सूचित करें। प्रकोप महामारी के मामलों को खोज कर जानकारी सूचीबद्ध करना होगा। प्रबंधन कार्य, अब CHO के प्रबंधन कार्य क्या-क्या होंगे? हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर अंतर्गत कार्यों का कुशल एवं प्रबंधन करना होगा। हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर अंतर्गत स्वास्थ्य सेवाओं की रिकॉर्डिंग और रिपोर्टिंग एंड मॉनिटरिंग, ये जो करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि आपने जो काम किया है उसकी रिपोर्टिंग और रिकॉर्डिंग एंड मॉनिटरिंग ये करना आवश्यक होता है, तभी जाके आपकी जो सेवाएं हैं वो निश्चित रूप से सफल होगी। हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के अंतर्गत प्रशासकीय कार्यों का संचालन करना होगा आपको, जिसमें आपको दोस्तों चिकित्सा अधिकारी एवं खंड चिकित्सा अधिकारी के साथ परामर्श करते हुए आपको अनटाइंड फंड होगा, जिसमें पचास हज़ार HWC का होगा, वो आपको जो है उसका जो है यूटिलाइजेशन आपको करना होगा। इसके अलावा health and wellness centre team का सहयोग सहयोगात्मक पर्यवेक्षण करना होगा। तो ये जो सारे कार्य है दोस्तों, ये HWC के अंतर्गत जो है आयुष्मान भारत के अंतर्गत जो योजना के अंतर्गत CHO लगाए गए हैं हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का जो पोस्टिंग हुई है उन सभी की ये रेस्पॉन्सिबिलिटी है, उनको ये कार्य करने होंगे। इसके अलावा दोस्तों CHO permanent होंगे, कब तक हो सकते हैं परमानेंट, आफ्टर परमानेंट क्या सैलरी मिलेगी, फ्यूचर क्या है CHO का, ये सारी एक इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, फिर भी आप लोगों के बार बार कमेंट आ रहे हैं तो कुछ अपडेशन के साथ मैं एक और वीडियोस बनाने वाला हूँ, तो उसको देखने के लिए भी आप चैनल से जुड़े रहें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें ताकि जो भी अपडेट होगी आगे वो आपको मिलती रहेगी, चाहे CHO हो चाहे staff nurse हो, सभी से related. Thank you so much.